बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की ये वीडियो class 12 के हिस्ट्री यानी कि इतिहास सब्जेक्ट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। स्पेशली अभी रिसेंट में आपका हिस्ट्री का जो mid term का एग्जाम होने वाला है, इससे संबंधित इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट सैंपल क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि आपको आपके ऑफिशियल एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। बेसिकली इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं वो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरुआत करेंगे बिना देरी करते हुए, ठीक है। देखिए टाइमिंग तीन घंटे की है, मैक्सिमम मार्क्स हमारे टोटल 80 है। और वैसे भी इस क्वेश्चन पेपर का जो पार्ट वन था वो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया था, जिसमें हमने खंड का खा गा इसको कंप्लीट कर लिया था, यानी कि एमसीक्यू शोध आधारित और तीन मार्क्स के क्वेश्चन का वीडियो ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिया है, जो कि बेसिकली इसका पार्ट वन था। वो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको बच्चों यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा, यहाँ से आप जाके देख सकते हैं। अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिएगा, उसमें आपको वो लिंक देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में हम आपका खंड घा ना चा इन तीनों को कंप्लीट करेंगे। पहले आठ आठ मार्क्स से हम तीन क्वेश्चन देखेंगे। कई बच्चे कहते हैं सर लॉन्ग क्वेश्चन करा दो, ठीक है, आइए लॉन्ग क्वेश्चन कर लेते हैं हम। फिर स्रोत आधारित तीन क्वेश्चन करेंगे और एक मैप, ठीक है। तो सही बच्चे वीडियो को बड़े ध्यान से देखें। आपने अगर पार्ट वन मिस कर दिया है तो आप उसमें ये ये इंपॉर्टेंट थिंग्स थे, अगर आपने मिस की है तो आप यहाँ पे आई बटन में लिंक मिलेगा, यहाँ से देख लेना, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। बेसिकली पार्ट वन में आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन किए थे। आप सभी बच्चों ने बहुत अच्छे अच्छे आंसर्स भी दिए थे, बहुत मजा आया था हम सभी को करने में, है ना। वेल, यहाँ पे हम चलते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ, जिसमें हमें बेसिकली जो आठ आठ मार्क्स के क्वेश्चन है इन सभी को पढ़ना है, क्योंकि आठ आठ मार्क्स के क्वेश्चन तीन आएंगे, दो में चॉइस मिलेगी, एक मैंडेटरी रहेगा, और ये आपको चौबीस मार्क्स दिलाएंगे, याद रखना चीज को, ठीक है। चलिए सेक्शन बी आ गया था हमारा यहाँ पे। सेक्शन सी इस तरीके से था, जिसमें क्वेश्चन आपको कुछ इस तरीके से दिए हुए थे। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जरूर देखें। चलिए तो यहाँ पे आ जाता है बच्चों section number D. Section D में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। पहला ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर फोर फर्स्ट बुक विचार विश्वास और क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, बौद्ध तथा जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाओं का वर्णन कीजिए। बौद्ध धर्म और जैन धर्म, हमें इनकी शिक्षाओं को यहाँ पे बताना। चलिए ध्यान से समझते हैं। पहले बात करेंगे बौद्ध धर्म के बारे में। बुद्ध की शिक्षाएं जो है इन्हें बेसिकली सुत्त पिटक में दी गई कहानियों के आधार पर पूरा किया गया, इनको निर्मित किया गया। इसमें ये कई बार जो है लोगों को विवेक और तर्क के आधार पर समझाते हैं। सिंपल से समझ लो, बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं उन सभी को सुत्त पिटक में जो कहानियां दी गई हैं उसके आधार पे बताया गया, ठीक है। अब इसमें कई कहानियां ऐसी हैं जो अपने विवेक से उन्हें बताते हैं, जैसे कि आपको पता होगा एक महिला जो है उसकी उसका बेटा जब मर जाता है तो महात्मा बुद्ध के पास आते हैं कि आप उसे जिंदा कर दो। तो महात्मा बुद्ध उसे जिंदा करने के बजाय महिला को बताते हैं कि आखिर मृत्यु क्यों जरूरी है, तो वो अपने विवेक से भी लोगों को समझाते थे। अब इसके आधार पे, इन शिक्षाओं के आधार पे समझिए क्या क्या कहा गया। तो बुद्ध दर्शन के अनुसार ये कहा गया है कि पहले पांच समझेंगे।
बुद्ध दर्शन के अनुसार ये कहा गया है कि विश्व जो है वो लगातार बदल रहा है, विश्व में कुछ ना कुछ चेंजेस ऑलमोस्ट हमेशा आते ही रहे। ये कहते हैं कि विश्व एक तो बदल रहा है, साथ ही साथ इसकी कोई आत्मा नहीं है या फिर कोई स्थायी नहीं है, आज कुछ है अगले पल कुछ और होगा, इस तरीके से है। इस क्षणभंगुर दुनिया में दुख मनुष्य के जीवन का अभिन्न अंग है। जब हमें पता है कि एक ही पल है हमारे पास, तो ऐसे में भी केवल और केवल दुख मनुष्य का एक ऐसा साथी है जो उसके साथ मरने से पहले भी रहेगा, मरने के बाद भी रहेगा। मर जाएगा तो कहेगा अब मैं, मेरे को जन्म कैसे मिलेगा, पाप पुण्य का उसके साथ खेल खेला जाएगा, ठीक है, मतलब दुख हमेशा रहता है उसके साथ, एक अभिन्न अंग है। घोर तपस्या आपको नहीं करनी है, ना ही तो नॉर्मल तपस्या करनी है, आपको एक मध्यम वाली तपस्या करनी है। इस आधार पर आप अपने जो दुख होते हैं उनसे मुक्ति पा सकते हैं, ठीक है। आपको यदि जन्म और चक्र के जो मृत्यु है, यानी कि आपकी आत्मा जो है वो कई बार एक नया शरीर धारण करती है, आपको वो ये करना है कि आपको इस चक्र से छुटकारा पाना है, तो इसके लिए आपको स्वयं ही कर्म करना होगा, ठीक है। बुद्ध ये मानते थे कि समाज का जो निर्माण है वो मानव ने किया है, ना कि ईश्वर ने। इसीलिए वो राजा और बड़े-बड़े गृहपति कुलीन वर्ग को कहते हैं कि आप सभी को इन छोटे-छोटे लोगों के प्रति सहानुभूति, प्रेम का भाव रखना चाहिए, ठीक है। बुद्ध ने अपनी शिक्षकों को एक सबसे अंतिम उपदेश दिया था, अंतिम निर्देश दिया था। अच्छा, एक क्वेश्चन बनता है कि बुद्ध ने सबसे पहला अपना उपदेश कहाँ पे यह दिया था, बताएंगे आप लाइव चैट में कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। क्वेश्चन डालेंगे इस तरीके से, क्वेश्चन नंबर कौन सा हमारा यहाँ पे, आ, आ, हाँ 26 क्वेश्चन डालेंगे 26 और आप बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। बुद्ध ने सबसे पहले अपना उपदेश कहाँ पर दिया था, ठीक है। आखिरी उपदेश में बेसिकली क्या कहा गया था कि तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें अपनी खुद मुक्ति का रास्ता ढूंढना है, यानी कि तुम्हें अपनी मुक्ति का रास्ता खुद ही ढूंढना है, इसीलिए तुम्हें एक अपने लिए ज्योति खुद बनना है, ठीक है, ये चीज है। तो बौद्ध धर्म के अनुसार कौन-कौन सी यहाँ पे शिक्षाएं हैं, आप इजीली इन सभी को रीड आउट कर सकते हैं। मैंने आपको समझा भी दिया वेल, एकदम आसान तरीके। आ जाता है यहाँ पे जैन धर्म के बारे में। तो जैन धर्म की शिक्षाओं से पहले हम इसके संस्थापक के बारे में समझते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, जैन धर्म के संस्थापक कौन है? अ, स्वामी ऋषभदेव। जैन धर्म के दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह जी। जैन धर्म में टोटल जो वो चौबीसवें तीर्थंकर हुए थे, जिसमें से चौबीसवें तीर्थंकर महावीर होते हैं। और उसके बाद अब आती है इनकी शिक्षाएं। शिक्षा ध्यान से समझेंगे। शिक्षाओं में संपूर्ण विश्व प्राणवान है, यानी कि जैन धर्म के अनुसार हर एक चीज में, चाहे विश्व में वो पत्थर है, चट्टान है, जल है, या कोई भी निर्जीव चीज है, सजीव में तो प्राण है ही, जो भी निर्जीव चीज है, हर एक निर्जीव चीज में प्राण होते हैं, ये इनका मानना था। फिर है जीवों के प्रति अहिंसा, यानी कि इंसान जो है, इंसान इंसान को ना मारे, इंसान जानवरों को ना मारे, जानवर जानवरों को ना मारे, आप पेड़ पौधों को ना काटें, कीड़े मकोड़ों को ना मारे, ये अहिंसा में आ जाता है, ठीक है। तो जीवों के प्रति आपको अहिंसा नहीं, मतलब अहिंसा का पालन करना चाहिए, हिंसा नहीं करनी चाहिए, ठीक है।
उन्हें मारना पीटना नहीं चाहिए, सिंपल सा है। पुनर्जन्म का चक्र, ये मानते हैं कि जैन धर्म के अनुसार कि ये जो पुनर्जन्म का चक्र है ना, ये आज आप जो कर्म कर रहे हो इसी के अकॉर्डिंग होता है, अर्थात जैसा आज हम करेंगे उसी प्रकार का हमारा अगला जन्म मिलेगा। इस जन्म में यदि हम किसी को मारते हैं, किसी कुत्ते को बहुत ज्यादा सताते हैं, तो क्या होगा, अगले जन्म में हम वही कुत्ते बनेंगे और जिस कुत्ते को हमने सताया था वो कुत्ता फिर आपको सताएगा, ठीक है ना। तो यही चीज है जो आज आप करोगे उसका फल आपको अगले जन्म में देखने को मिलेगा। ये किसके कहना है, जैन धर्म का। विहारों में निवास करना, बेसिकली यदि आपको कर्म के इस चक्र से, यानी कि ये जन्म मृत्यु का जो चक्र है, इससे मुक्ति करनी, मुक्ति पानी है, तो आपको त्याग करना होगा और तपस्या आपको जरूर ही करनी पड़ेगी। संसार के त्याग के बाद ही मुक्ति के लिए विहारों में निवास करना चाहिए एवं इसका एक अनिवार्य नियम बना दिया जाता है जैन धर्म के लोगों का। जो भी इसमें शामिल होंगे वो पूरी दुनिया से कट जाएंगे बेसिकली, ठीक है, वो समर्पित हो जाएंगे एक धर्म के प्रति, ठीक है। तो आठ मार्क्स का ये क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है हमारा ये। इस तरीके से आप इसके आंसर को बौद्ध धर्म के बारे में लिख दोगे, ठीक है। अब जैन धर्म के बारे में आप इजीली इन सभी पॉइंट्स को कर सकते हैं। इंग्लिश मीडियम के बच्चे देखना चाहेंगे, describe the main teachings of Buddhism and Jainism. तो बुद्धिज्म के बारे में आप इन सभी पॉइंट्स को इजीली रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे जैनिज्म की बात आ जाती है, तो जैनिज्म टीचिंग्स क्या है वो आप यहाँ पे इजीली रीड आउट इसको कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए क्वेश्चन नंबर आ जाता है बच्चों ट्वेंटी सेवन। देखते हैं किस तरीके के क्वेश्चन होंगे ट्वेंटी सेवन में। क्वेश्चन पूछा गया हमसे, हड़प्पा सभ्यता के पंद्रह हजार वर्षों के बाद लंबे अंतराल में उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में कई प्रकार के विकास हुए। बिल्कुल ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का जब अंत हो जाता है तो उसके तकरीबन डेढ़ हजार वर्षों के बाद में उपमहाद्वीप में कई सारे परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। तो इस कथन के संबंध में पहले मैं बताना है कि वो परिवर्तन क्या थे और इस परिवर्तन को एक केंद्र में रखना है छठी शताब्दी ईसा पूर्व काल को। इसमें बताना है कि कृषि उपज बढ़ाने के तरीके क्या क्या थे, ठीक है। एमसीक्यू क्वेश्चन था एक बच्चों, जिसमें हमने कृषि, ये जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व है ये इंपॉर्टेंट क्यों था ये देख लिया था। अब इसके संबंध में कृषि उपज बढ़ाने के कई तरीकों का उल्लेख आ गया है, तो भी समझ लेंगे भाई। चलिए समझ लेते हैं, पहले एक ही क्वेश्चन का आंसर करेंगे। देखो, हड़प्पा सभ्यता के पंद्रह वर्षों के लंबे अंतराल के बाद उपमहाद्वीप में विभिन्न, विभिन्न भागों में कई प्रकार के विकास हुए। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले विकास ये होता है कि सिंधु नदी और इसकी जो उपनदियां होती हैं इसके किनारे रहने वाले लोगों ने क्या किया, ऋग्वेद का संकलन करना शुरू कर दिया था। ऋग्वेद का बेसिकली लेखन करना शुरू कर दिया, ठीक है। उत्तर भारत, दक्कन का पठार और कर्नाटक, इन सभी क्षेत्रों में कृषि जो बस्तियां थी वो बहुत तेजी से अस्तित्व में आने लगी थी। साथ ही साथ दक्कन, दक्षिण भारत में चरवाहा वस्तुओं के प्रमाण भी मिलने लगे थे, यानी कि पहले चरवाहों के प्रमाण नहीं मिलते थे, लेकिन अब ऐसे लोग जो कुछ पशुओं को लेते हैं गड़रिए टाइप में, वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते, तो ऐसे लोगों की जानकारी हमें बहुत ज्यादा मिलने लगी इस टाइम। ईसा पूर्व पहली शताब्दी का काल दक्षिण भारत में अंतिम संस्कार जो थे इसके नए नए तरीके अपनाए जाने लगे, क्योंकि आपको पता है हड़प्पा सभ्यता में केवल शवों को दफनाया जाता था, लेकिन अब शवों को दफनाया भी जाता था, जलाया भी जाता था, बहुत सारे तरीके निकल आए थे, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाता है एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण काल था। अब याद रखना ये क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स में पूछा जा सकता है, एक महत्वपूर्ण क्यों था, तो इसलिए सबसे पहले संस्कृत में ब्राह्मणों ने धर्मशास्त्र नामक ग्रंथों की रचना शुरू कर दी थी। आरंभिक राज्य और नगरों का उदय होने लगा था। लोहे का उपयोग बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा था। सिक्कों का अधिकतर विकास और सोने के सिक्कों का अधिकतर विकास इसी टाइम पे देखा गया था। बौद्ध और जैन ये विभिन्न दार्शनिक जो थे इनकी विचारधाराओं का यहाँ पे विकास भी हो रहा था, ठीक है। तो इसलिए आप इसको यहाँ पे समझ सकते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के लगभग पंद्रह वर्षों के बाद ये सारे हो जाते हैं, ठीक है। ऋग्वेद का संकलन, कृषि बस्तियों का अस्तित्व में आना, चरवाहे वस्तुओं के प्रमाण, अंतिम संस्कार के नए तरीके और छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण किया। अब छठी शताब्दी ईसा पूर्व के काल के समय में कृषि उपज बढ़ाने के क्या क्या तरीके थे, इसको देखिए ध्यान से समझिएगा, हर चीज को आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा दूँ। देखो सबसे पहला आ जाता है हल प्रचलन, क्योंकि गंगा व कावेरी नदी के आसपास ज्यादातर क्षेत्र बसे हुए थे। जब आपको पता है कि मोहनजोदड़ो जो था, जब यहाँ पे बाढ़ आती है, एक कारण माना जाता है बाढ़ का। आपने मूवी भी देखी होगी मोहनजोदड़ो से संबंधित जो मूवी बनी है, उस मूवी में भी आपने देखा होगा, नॉर्मली भी आपने पढ़ा भी होगा कि जब अंत आता है हड़प्पा सभ्यता का, तो वो जो नदी होती है, और नदी का क्या नाम होता है, नाम याद नहीं आ रहा वैसे तो मुझे, लेकिन हाँ गंगा व कावेरी नदी के आसपास जब ये लोग जाके वहां पे बस जाते हैं, हड़प्पावासी मोहनजोदड़ो के लोग, तो ये एक नई शहरी सभ्यता को आगे विकसित करने लगते हैं। तो यहाँ पे गंगा व कावेरी नदी के आसपास ऐसे क्षेत्र जहां वर्षा अधिक होती थी, भूमि अधिक उपजाऊ थी, यहाँ पर लोहे की फाल से लगे हल जो हुआ करते थे उसका उपयोग किया जाने लगा था। फलस्वरूप कृषि उपज बहुत तेजी से बढ़ गई और खाद्यान्न का संकट समाप्त हो गया। अब पता है इसको चार पॉइंट में बना सकते हो। हल्का प्रचलन यानी कि गंगा व कावेरी की नदी के आसपास ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पे वर्षा अधिक होती थी, भूमि उपजाऊ भी थी और लोहे की फल की हल्के लगे लोहे की फाल यानी कि लोहे की नोक वाले जो हल होते हैं वो जमीन को अधिक गहरा खोद लेते थे। ऐसे में इसकी वजह से कृषि उपज तेजी से बढ़ गई, खाद्यान्न संकट समाप्त हो गया। नई फसलों की खेती, हल का इतना अच्छा उपयोग हुआ कि यहाँ पे भूमि जो उपजाऊ थी बहुत ज्यादा होने लगी, तो ऐसे में यहाँ पे नई नई फसलों को उगाया जाने लगा, जैसे कि धान की धान की खेती शुरुआत कर दी गई। फिर आता है सिंचाई का विकास। तो अभिलेखों के अध्ययन से हमें यह पता चलता है कि बड़े-बड़े जो किसान थे और जो जमींदार हुआ करते थे, इन्होंने सिंचाई के विकास के लिए एक तो अपने व्यक्तिगत जलाशय भी खुदवा रखे थे, साथ ही साथ जो नहरें थी, मतलब जो बड़ी-बड़ी नदियां होती हैं उनसे छोटी-छोटी नहरों को निकाला हुआ था एवं कुओं का निर्माण भी इन्होंने करवाया हुआ था ताकि सिंचाई की जा सके, ठीक है।
तो उपज बढ़ाने के ये तरीके थे। उसके बाद क्या परिवर्तन होते हैं हड़प्पा सभ्यता के पंद्रह साल के बाद, ये भी आप समझ, ठीक है। देन इसमें अगला क्वेश्चन आ जाता है, मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के जो मुख्य स्रोत हैं वो क्या क्या है? तो टोटल तीन से चार स्रोत है। और मेगास्थनीज के अनुसार मौर्य साम्राज्य के प्रशासन का वर्णन कीजिए। आइए मौर्य साम्राज्य को समझते हैं। देखो, सबसे पहले मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के स्रोत क्या क्या है। सबसे पहला स्रोत है बच्चों मूर्ति कला एवं सिक्के। तो मौर्य काल के प्राचीन भवन तथा स्तूप मृदभांड सबसे पहले आघात आहत सिक्के व सोने के सिक्के मौर्य साम्राज्य में भी डलवाए गए थे। यानी कि मूर्तिकला एवं सिक्के का क्या मतलब है, सबसे पहले भवन के तौर पे, स्तूप के तौर पे मृदभांड, ये सभी एवं जो ज्यादातर मूर्तियां वगैरह हैं वो इसी समय विकसित की गई थी। बात आती है सिक्कों की, तो सबसे पहले आहत सिक्के जिनको आहत करके बनाया जाता है उनका प्रचलन, सोने के सिक्के भी इसी टाइम पे डलवाए गए, तो उनसे हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। दूसरा है साहित्यिक स्रोत। चंद्रगुप्त के मुख्यमंत्री थे कौटिल्य, या फिर इसे आप चाणक्य भी कह सकते हो। इन्होंने लिखी थी एक अर्थशास्त्र किताब, ठीक है ना, इससे हमें वहाँ की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति के बारे में पता चलता है। वहीं एक यूनानी यात्री थे जिनका नाम था मेगास्थनीज, तो इन्होंने एक किताब लिखी थी बच्चों इंडिका, इससे भी हमें इसकी राजनीति के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। साथ ही साथ जितने भी ये बौद्ध ग्रंथ है, जैन ग्रंथ है, पौराणिक ग्रंथ है, ब्राह्मण ग्रंथ है, धर्मशास्त्र है, इन सभी से, इन सभी की रचना एक ही टाइम पे हुई थी। ऐसे में मौर्य साम्राज्य के बारे में अध्ययन करने के लिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट। अनदर पॉइंट, अभिलेख। मौर्य साम्राज्य से प्राप्त जो अभिलेख हैं, इससे हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में उनकी युद्ध भूमि, युद्ध कैसे करते थे, भूमि कितनी थी, समाज व्यवस्था कैसी चलती थी, अर्थव्यवस्था कैसी थी, इनकी धार्मिक गतिविधियां, इसके बारे में पता चलता है। एंड मेन इंपॉर्टेंट थिंग, यदि आपको अशोक शासक के बारे में हर एक चीज को अच्छे से समझना है तो आपको मौर्य साम्राज्य को बहुत अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा, ठीक है। तो कौन कौन सी जानकारी प्राप्त करने के स्रोत हैं? मूर्तिकला एवं सिक्के, ठीक है, साहित्यिक स्रोत और अभिलेख। अब क्वेश्चन ये उठेगा कि हाँ, अब बताओ मौर्य प्रशासन के बारे में मेगास्थनीज का यहाँ पे क्या कहना, ठीक है। देखो बेसिकली ये पॉइंट थोड़ा अलग है, ये मेगास्थनीज ने नहीं बताया था, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। टोटल यहाँ पे पांच छह राजनीतिक केंद्र थे। एक था राजधानी पाटलिपुत्र, जिसे हम वर्तमान में पटना कहते हैं। चार यहाँ पे प्रांतीय केंद्र थे, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली और स्वर्णगिरी। मेगास्थनीज कहते हैं कि यहाँ पे सैन्य गतिविधियों के लिए टोटल छह उपसमितियां थी और मौर्य साम्राज्य के पास एक विशाल सेना थी। हैं? अच्छा हाँ, देखो मेगास्थनीज क्या कहते हैं कि सैनिक गतिविधियों के संचालन के लिए टोटल यहाँ पे छह, एक समिति होती थी और छह उपसमितियां होती थी, और साथ ही साथ एक बहुत बड़ी सेना मौर्य साम्राज्य के लोगों के पास, मौर्य साम्राज्य के शासकों के पास हुआ करती थी। यहाँ पे पहली जो उपसमिति थी इसका कार्य होता था नौसेना का संचालन करना।
दूसरी उप समिति का कार्य होता था कि खान पान यातायात की देखरेख करे। तीसरी जो समिति थी इसका कार्य था तीसरी उप समिति कि पैदल जो सैनिक चलते हैं इनका संचालन। चौथी उप समिति का कार्य यहाँ पे था बच्चों, जो चौथी उप समिति है इसका कार्य था अश्वरोही का संचालन करना। पांचवी उप समिति का कार्य था बच्चों हाथ जो रथरोही है इनका संचालन करना। और छठी का कार्य था यहाँ पे हाथियों का संचालन। लेकिन इस संबंध में ये दूसरी है ना, इसका कार्य थोड़ा ज्यादा था। क्या था कि उपकरण को ढोने के लिए बैल बैलगाड़ी का प्रबंध करना। आपको पता है राजा वगैरह कभी जियारत कव्वाली वगैरह करने जाते हैं, जियारत नौ सेना नहीं, यहाँ पे जियारत वगैरह नहीं आएगा। बात किसकी हो रही है, मौर्य साम्राज्य की। तो उस टाइम तो चिश्ती संप्रदाय वगैरह था नहीं, तो हाँ हम ये जरूर कह देंगे कि जो राजा वगैरह थे वो कहीं घूमने जाते थे, शिकार करने जाते थे या फिर युद्ध करने जाते थे। तो ऐसे में उसके संबंध में उपकरण ढोने की जिम्मेदारी दूसरी समिति की होती थी। सैनिकों के लिए भोजन को तैयार करना, भोजन की व्यवस्था करना इनका कार्य होता था। जानवरों के लिए भी चारे की व्यवस्था करना इनका कार्य होता था। सैनिकों की देखभाल के लिए कुछ सेवक नियुक्त किए जाए ताकि वो अगले दिन काम को अपने अच्छे तरीके से निभा सके, ये भी इसी का कार्य हुआ करता। सिंपल सा क्वेश्चन है, I hope आप समझ गए होंगे। तो इस तरीके से आपको ये भी समझ में आ गया मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने की जरूरत क्या है और मेगास्थनीज के अनुसार जो प्रशासन है इसके बारे में क्या क्या पॉइंट हैं। वेल दोनों क्वेश्चन आपको यहाँ पे समझ में आ गए होंगे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के पंद्रह पंद्रह हजार सॉरी पंद्रह सौ वर्षों के बाद क्या क्या यहाँ पे परिवर्तन होते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण क्यों था और इस दौरान कृषि उपज बढ़ाने के क्या तरीके थे, मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के स्रोत और यहाँ पे टोटल जो है मेगास्थनीज के अनुसार कैसा प्रशासन आता है इसके बारे में, ठीक है। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो इस क्वेश्चन को आप यहाँ से इजीली इंग्लिश में पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। इस क्वेश्चन के अगर हम आंसर की बात कर लेते हैं, आप इसे पढ़ लेना इजीली, ठीक है। क्वेश्चन के आंसर की बात कर लेते हैं तो पहले आपको बताना होगा कि हड़प्पा के पंद्रह हजार वर्षों के बाद कैसे कैसे परिवर्तन आते हैं। उस संबंध में पहले आप जो है वो ये तीन से चार पॉइंट लिख, फिर यहाँ पे नीचे जो है वो आपको ये पॉइंट लिखना है। ये जो आपका पांचवा पॉइंट है ना, ये आपका अलग से तीन मार्क्स में आ सकता है, याद रखना। फिर यहाँ पे सिक्स सेंचुरी के अकाउंट अकॉर्डिंग जो एग्रीकल्चर थे इसके संबंध में इंक्रीज करने के जो वेज थे उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, ये तीन पॉइंट आप लिख दोगे। फिर मौर्य साम्राज्य के बारे में आपको कौन कौन से सोर्सों थे इंफॉर्मेशन मिल सकती है, तो वो आपको सोर्स यहाँ पे लिखने थे। Then administration of the Maurya empire according to Megasthenes क्या थी, इस तरीके से आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। सिंपल सा I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। एक बार सभी बच्चे कमेंट में या लाइव सेशन में बताएंगे कि यस सर आप जो हमें समझा रहे हो समझ में आ गया है, कोई डाउट कोई क्वेश्चन होती है तो आप हमें पूछ सकते हैं, ठीक है। इवन कोई भी कोई क्वेश्चन डाउट होता है आपका तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ये हमारी आईडी है। वीडियो अच्छी लग रही है बच्चों तो लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लो ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए।
देखिए विजयनगर साम्राज्य में राजकीय केंद्र में, अब आठ मार्क्स का और क्वेश्चन है कि विजयनगर साम्राज्य के राजकीय केंद्र में पाई गई जो एक प्रमुख संरचना है, आपको उसका वर्णन करना है और उसका वर्णन करते हुए महानवमी डिब्बा के अनुष्ठानिक विवरणों को लिखना है। यानी कि देखो विजयनगर साम्राज्य के राजकीय केंद्र में तीन से चार जो है प्रमुख संरचनाएं पाई जाती हैं, आपको उनके नाम लिखने बेसिकली और महानवी डिब्बा के बारे में आपको समझाना, ठीक है। देखिए विजयनगर साम्राज्य के राजकीय केंद्र में टोटल जो है वो साठ से अधिक मंदिर और तीस से अधिक राजा के महल पाए गए, ठीक है। अब कुछ प्रमुख संरचनाएं हैं जैसे कि लोटस महल है, हजारा मंदिर है, विरूपाक्ष मंदिर है और मानवी डिब्बा है। तो ये है इसकी महत्वपूर्ण संरचनाएं। तो लोटस महल क्या था? बेसिकली लोटस महल का उपयोग संभवतः ऐसा माना जाता था कि अंग्रेज जो लोग थे वो इसका उपयोग अपनी संगोष्ठियां, अपनी सभा करने के लिए करते थे, ऐसा कॉलिन मैकेंजी का मानना। हजारा मंदिर ये राम जी से संबंधित है, रामायण से संबंधित, और इसका उपयोग केवल और केवल राजा और राजा का परिवार ही किया करता था। विरूपाक्ष मंदिर है, मानवीय डिब्बा है। तो अब हम मानवीय डिब्बा के बारे में यहाँ पे समझ, मानवीय डिब्बा के सबसे पहले तो एक यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा सभा मंडप के बाद। सभा मंडप जो था वो बेसिकली एक छोटा सा ऊंचा मंच हुआ करता था जिसमें निश्चित दूरी पर लकड़ी के स्तंभ ना आसपास में बने हुए थे, छेद थे बेसिकली, ठीक है। इसके इतने पास होने की वजह से आज तक ये नहीं पता चल पाया है कि सभा मंडप का आखिर उपयोग क्यों होता था, जबकि मानवीय डिब्बा को हम आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। मानवीय डिब्बा एक बहुत ही बड़ा विशालकाय मंच है जो कि लगभग ग्यारह हजार वर्ग के फीट, ग्यारह हजार वर्ग फीट के आधार से चालीस फीट की ऊंचाई तक जाता है, यानी कि आधार बहुत बड़ा है और ऊंचाई काफी कुछ इस तरीके की, ठीक है। आगे इसकी दीवारों पर हमें कुछ ऐसे चित्र मिले हैं जिससे ये पता चलता है कि इसका जो महत्व है वो अनुष्ठानिक रहा होगा एवं इस पे लकड़ी की संरचना भी हमें देखने को मिली है। उसके बाद बात आती है इसके अनुष्ठान की। तो इस संरचना से जुड़े जो अनुष्ठान होते हैं वो आप सभी को पता है, जो सितंबर अक्टूबर के शरद मास में मनाए जाते हैं। कौन कौन से? दस दिन वाले हिंदू त्योहार। फॉर एग्जाम्पल दशहरा उत्तर भारत में मनाया जाता है, दुर्गा पूजा बंगाल में मनाया जाता है, नवरात्रि, महादशमी, महानवदशमी, ये इसी दौरान इसका उपयोग ज्यादातर देखने को मिलता था। अब इस अवसर पर जब ये अवसर लगते थे ये, ये दस दिन के हिंदू त्योहार के, तो इस अवसर पर विजयनगर के जो शासक थे वो अपने रुतबे का यहाँ पे प्रदर्शन किया करते थे। इस अवसर पर धर्म अनुष्ठान, मूर्ति की पूजा, राज्य के अश्व की पूजा की जाती थी, भैंस तथा अन्य जानवर जो इनकी बलि दी जाती थी, इनकी बलि दी जाती थी और किन की पूजा होती थी, ये समझ गए। यहाँ पे मुख्य आकर्षण भी थे, जैसे कि नृत्य होना, कुश्ती होना, प्रतिस्पर्धा होना, घोड़े, हाथी, रथ, सैनिकों की शोभा यात्रा, ऐसे जो कार्यक्रम हुआ करते थे वो इसका एक बहुत बड़ा आकर्षण थे, ठीक है।
फिर यहाँ पे साथ ही साथ यहाँ पे कुछ प्रमुख नायक, अमर नायक वगैरह जो थे वो राजाओं के समक्ष प्रस्तुत होते थे एक अपनी भेंट को लेकर, ताकि वो अपने स्वामी व्यक्ति को प्रकट कर सके। त्योहार का जब अंतिम दिन, दिन होता था तो राजा अपने नायकों की सेनाओं का खुले मैदान में आयोजित आयोजित समारोह का निरीक्षण भी किया करता। अब देखो इतनी बड़ी जो संरचना है, यहाँ पे हजारों लोग एक साथ आ सकते थे, इतनी बड़ी, अब इसका एक राजा के महल में होना ये एक विवाद का कारण बना, ठीक है। बस ये एक छोटा सा, तो आपको समझ में आ गया। विजयनगर साम्राज्य के केंद्र में टोटल कुछ तीन चार तीन से चार संरचनाएं पाई गई हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है मानवीय डिब्बा, उसका वर्णन आपको इस तरीके से करना है, ये मैंने आपको इजीली यहाँ पे समझा दिया है, ठीक है। ये वीडियो पता है मैं रात को तीन बजे बना रहा हूँ, क्योंकि कल रिसेंट में आपका पेपर है, तो इसलिए रात में बना के सेट कर दूंगा प्रीमियर, और आप इजीली सारे बच्चे देख भी पाओगे, है ना। तो इसीलिए इसको बड़े ध्यान से, रात का टाइम होता है ना, तो इजीली आपको बहुत अच्छे अच्छे तरीके से थोड़े थोड़े हर एक छोटे छोटे पॉइंट को भी समझा पाता हूँ, है ना। देखिए वेल यहाँ पे आ जाता है अगला, विजयनगर धार्मिक केंद्र के रूप में विरूपाक्ष और विट्ठल मंदिर की विशेषताओं का वर्णन। दो क्वेश्चन है, विरूपाक्ष मंदिर की विशेषताएं और विट्ठल मंदिर की विशेषता, सिंपल सा। चलिए देख लेते हैं कहाँ है ये रहा। देखो मैं आपको मैं आपको यहाँ पे विरूपाक्ष मंदिर के बारे में और जो एक दूसरा आपका पॉइंट है विट्ठल मंदिर के बारे में, इतने पॉइंट जो बता रहा हूं ना, इसमें से आप ज्यादा से ज्यादा टोटल कुल मिला के आठ से नौ पॉइंट लिख देना दोनों के कुल मिला के, आपको पूरे आठ मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए विरूपाक्ष मंदिर की हम यहाँ पे बात करें, विरूपाक्ष जो यहाँ के देव थे या मंदिर थे बेसिकली, ये एक राज्य के संरक्षक के रूप में, एक देवता के रूप में, और इन्हें शिव का रूप माना जाता था। विरूपाक्ष ये बेसिकली क्या थे, ये शिव के रूप माने जाते माने जाते थे, इन्हें देवता माना जाता था, और ये ऐसे देवता थे जो राज्य का यानी कि विजयनगर के राज्य का, विजयनगर साम्राज्य का संरक्षण किया करते, ठीक है। आज भी यह विवाह विरूपाक्ष मंदिर में हर साल धूमधाम से मनाया जाता है। इनके विरूपाक्ष देव के संबंध में विवाह समारोह हर साल इस मंदिर में मनाया जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा भव्य होता है, ठीक है। विजयनगर के शासक जो थे वो विरूपाक्ष भगवान की ओर से शासन करने का दावा करते थे। विजयनगर साम्राज्य में जितने भी शासक हुए वो कहते हैं कि हमें भगवान विरूपाक्ष ने भेजा है, उन्होंने हमें चुना है आप लोगों पर शासन करने, इस तरीके से ये लोग कहा करते थे। जितने भी विजयनगर साम्राज्य के राजकीय आदेश होते थे, राजाओं के आदेश होते थे, उन पे एक वर्ड, जैसे हम ऊपर लिखते हैं ओम नमः शिवाय, इस तरीके से उसमें लिखा होता था श्री विरूपाक्ष, श्री विरूपाक्ष, यानी कि सिंपल सी बात है ओम नमः शिवाय, ये शिव का यहाँ पे नाम है बेसिकली। तो निर्माण, विरूपाक्ष मंदिर के निर्माण के बारे में बात करें तो कई शताब्दियों से हुआ है, ठीक है, क्योंकि इसमें कई वंशों के राजाओं ने अपना अपना योगदान दिया था, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे करके ये जब बड़ा होता चला गया तब यहाँ पे एक अहम व्यक्ति आते हैं कृष्णदेव राय। तो कृष्णदेव राय इन्होंने मुख्य मंदिर के सामने बना एक जो मंडप है उसको अपने राज्य आरोहण यानी कि जब ये राज्य पद संभाल रहे होते हैं उसके उपलक्ष्य में बनाया था। किसके बनाया था? जो विरूपाक्ष मंदिर है ना उसके सामने एक मंडप है, ठीक है, उसको बनवाया था इन्होंने जब राज, ये राजा बन रहे। एवं इन्होंने विजयनगर का वो जो विरूपाक्ष मंदिर है इसके पूर्वी गोपुरम का भी निर्माण करवाया, ठीक है। अन्य सभागारों का प्रयोग यानी कि विरूपाक्ष मंदिर के जो सभागार है इसकी बात आ जाती है तो ये सभागार जो थे वो देवी देवताओं के विवाह के उत्सव का यहाँ पे आनंद लिया जाता था, उनको झूला झुलाया जाता था, साथ ही साथ यहाँ पे विशेष मूर्तियों का इस्तेमाल भी किया जाता था इस तरीके। ठीक है, आपको विरूपाक्ष मंदिर के बारे में ये कुछ पॉइंट इजी याद रखने हैं। आपको जो इजी इजी लिखते हैं ना आप वो याद रख लो, सिंपल है, है ना। आगे आ जाता है बच्चों विट्ठल मंदिर के बारे में। तो विट्ठल मंदिर के प्रमुख देवता होते हैं बच्चों विष्णु, विरूपाक्ष अर्थात वीर अर्थात शिव, विट्ठल मंदिर अर्थात विष्णु, ठीक है। और ये कहाँ पूजे जाते थे? ज्यादातर महाराष्ट्र। इस देवता की पूजा पहले महाराष्ट्र में होती थी, फिर धीरे धीरे करके कर्नाटक और फिर बाकी के विजयनगर साम्राज्य के जो राज्य हैं वहां पर पहुंचे। अन्य मंदिरों की तरह ही इसमें भी कई सभागार हुआ करते थे। इसमें बेसिकली एक अनूठी इसकी विशेषता पता है क्या है? यहाँ पे एक रथ के आकार का अनूठा मंदिर है। आपने किताब में देखा होगा कि इस मंदिर में, विट्ठल मंदिर में रथ के आकार का एक अनूठा मंदिर है। यहाँ पे रथगलियां हुआ करती थी। मंदिर परिसरों की एक चारित्रिक विशेषता ये थी, यहाँ पे रथगलियां थी। ये मंदिर के गोपुरम में सीधी रेखा में होती थी। इन गलियों का फर्श पत्थर के टुकड़ों से बनाया गया था। इन दोनों, इनके दोनों ओर स्तंभ वाले मंडप थे जिनमें व्यापारी अपनी दुकानों को लगाया करते थे, ठीक है। तो सिंपल सा आंसर आप इसका जो है वो इस तरीके से लिख देंगे। तो विरूपाक्ष मंदिर की विशेषताएं इस तरीके से लिखेंगे, विट्ठल मंदिर की विशेषताएं इस तरीके से लिखेंगे। तो यहाँ पे बच्चों आठ आठ मार्क्स के हमारे क्वेश्चन खत्म हो गए। एक बार पहले मैं आपको इंग्लिश में दिखा देता हूँ, फिर आगे चलेंगे। इंग्लिश में आप दोनों क्वेश्चन को इजीली यहाँ से पढ़ सकते हैं। Mention the technical details of Manavi Dibba describing the major structure found in royal center of the Vijayanagar Empire. ठीक है, अनदर क्वेश्चन इज दैट कि describe the Virupaksha and Vitthal temples as Vijayanagar religious centers. तो आप देख सकते हैं मानवीय डिब्बा बॉक्स के बारे में। पहले तो मेजर स्ट्रक्चर्स क्या थे एंड मानवीय डिब्बा बॉक्स की क्या क्या यहाँ पे विशेषता आती है सब, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाता है विरूपाक्ष टेम्पल के बारे में। विरूपाक्ष टेम्पल के बारे में आप ये पॉइंट पढ़ें, दो से तीन पॉइंट ये पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पे आखिरी आ जाते हैं ये वाले पॉइंट, एंड देन सबसे एंडिंग पॉइंट पे आता है बच्चों विट्ठल टेम्पल के बारे में। ये सारी चीजें आप यहाँ पे याद रख लेंगे, ठीक है बच्चों।
इस तरीके से हमारा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर मतलब सेक्शन डी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको समझा दिया है और आशा करता हूँ कि ये जो 25 मिनट में हमने आठ आठ मार्क्स के तीन क्वेश्चन किए हैं, 24 मार्क्स के, यानी कि मान लो 24 नंबर चौबीस मिनट में 24 मार्क्स के क्वेश्चन मैं कंप्लीट कर लिए हैं। तो आप इस तरीके से अंदाजा लगा लेना कि एक तो पहले तो आपको अच्छे समझा दिया मैंने, अगर कोई भी क्वेरी क्वेश्चन डाउट होता है आपका तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर लेना, ये हमारी आईडी दी हुई है आपको, ठीक है। और हाँ, आप सभी ना Telegram group को जरूर ज्वाइन करो, क्योंकि कई बार मैं वीडियो डालता हूँ तो बच्चों के पास नोटिफिकेशन नहीं जाता है, अदर इंपॉर्टेंट बच्चों के पास पहुंच नहीं पाती है, तो आप उसको ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको हर एक चीज मिल जाती है, ठीक है। चलिए सेक्शन नंबर ए की बात कर लेते हैं, स्रोत आधारित क्वेश्चन यानी कि सोर्स बेस्ड क्वेश्चन। इसमें आपको एक उदाहरण दिया जाएगा, उदाहरण यानी कि एक सोर्स दिया जाएगा, स्रोत दिया जाएगा। ये जैसे कि दुर्ग है, पांच मार्क्स का ये रहेगा, पहला क्वेश्चन एक मार्क्स का, दूसरा क्वेश्चन दो मार्क्स का, तीसरा क्वेश्चन भी दो मार्क्स का, तीन क्वेश्चन होंगे। पांच मार्क्स को है ना बांट दिया गया इस तरीके से हर एक क्वेश्चन का, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिकली ये दिया हुआ है दुर्ग के बारे में, तो याद रखना दो क्वेश्चन तो आपको इसमें संभवतः देखने को मिल जाएंगे, एक क्वेश्चन आपका हमेशा से अलग होता है, याद रखना इस चीज को, मैं हमेशा आपको बताता हूँ। चलिए समझते हैं। तो दुर्ग के बारे में आप इसे पढ़ पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिए, हम सीधा इसके क्वेश्चन आंसर की बात करेंगे, ठीक है। पहले एक बार हम पढ़ पढ़ भी लेते हैं। हालांकि अधिकांश हड़प्पा बस्तियों में एक छोटा ऊंचा पश्चिमी पश्चिमी तथा एक बड़ा लेकिन निचला पूर्वी भाग है, पर इस नियोजन में विविधता भी है। धोलावीरा तथा लोथल यानी कि वर्तमान का गुजरात जैसे स्थल स्थलों पर पूरी बस्ती किलेबंद थी तथा शहर के कई हिस्से थे जो दीवारों से घेर कर अलग किए गए थे। लोथल में दुर्ग, लोथल जो था वो दुर्ग से घिरा हुआ तो नहीं था, पर हाँ कुछ ऊंचाई पर ये बनाया गया था। तो दुर्ग के बारे में और लोथल के बारे में यहाँ पे बताया। क्वेश्चन देखिए क्या क्या पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है, लोथल में दुर्ग की दशा कैसी थी? लोथल में दुर्ग की दशा कैसी थी? यहाँ पे दुर्ग की दीवार से घिरा तो नहीं था, लेकिन हाँ कुछ ऊंचाई पर ये जो दुर्ग है वो बना हुआ था बेसिकली, ठीक है। यानी कि दुर्ग जो था वो दीवार से घिरा तो नहीं था लोथल का, लेकिन हाँ थोड़ा ऊंचाई पे बना हुआ था, ऐसे लिखेंगे, ठीक है। पहले बस्ती का नियोजन किया जाता था और फिर उसके अनुसार कार्यान्वयन किया जाता था। कथन को स्पष्ट करो, यानी कि पहले बस्ती की आप योजना बनाते हो किसी चीज की, फिर उसको आप लागू करते हो। तो इस संबंध में ये जो आप पॉइंट देख रहे हो ना, नियोजन की विविधताएं, इसी को आपको लिख देना है। लिखेंगे कैसे? सबसे पहले क्या होता था, किसी बस्ती या निचले शहर या दुर्ग को बनाने के लिए पहले चबूतरे को बना लिया जाता था, उसके बाद पूरे भवन निर्माण को उस चबूतरे के ऊपर ही बनाया जाता, ठीक है। ईंटें जो थी इन्हें धूप में सुखाकर भट्टी में पकाकर बनाया जाता था। ये सभी एक निश्चित अनुपात की हुआ करती थी, जहां लंबाई चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई क्रमशः चार गुनी और दो गुनी होती थी, यानी कि लंबाई दो गुनी चौड़ाई चार गुनी, इस तरीके से हुआ करती थी, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया ना कि पहले बस्ती का नियोजन होता था, फिर उसके अनुसार कार्यान्वयन होता था। पहले योजना बन गई, चबूतरे बनाएंगे, फिर उसके ढांचा बनाएंगे, फिर ईंटों की बात आ जाती है, ये लिख देंगे, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों की सामाजिक स्थिति का पता लगाने के लिए कोई दो उपाय बताइए। दो उपाय ही हैं टोटल, कौन कौन सा? पहला है शवाधान। तो हड़प्पा सभ्यता से हमें जो कब्रें मिली हैं, इन कब्रों में कई विभिन्नताएं पाई गई हैं, जैसे कि अमीर की जो कब्र है, इनसे हमें बहुत सारे आभूषण, बहुत सारी महंगी महंगी वस्तुएं मिली हैं, जैसे कि जैस्पर वगैरह। गरीब की जो कब्र है उससे हमें रोजमर्रा की वस्तुएं मिली हैं, ठीक है। फिर विलासिता की वस्तुएं, कब्रों से हमें वस्तुएं ये देखने को मिलती हैं कि कुछ ऐसी वस्तुएं थी जो दैनिक उपयोग की मिली हैं, वो संभवतः गरीब की रही होंगी। कुछ ऐसी जिनका निर्माण स्थानीय तौर पर बहुत ही ज्यादा अनुपलब्ध है, यानी कि बहुत ही ज्यादा कठिन था, जैसे कि फ्यांस था वहाँ पे, तो इसका उपयोग संभवतः अमीर लोगों के द्वारा किया जाता होगा। तो ये ऐसे ऐसे करके सारे पॉइंट यहाँ पे आप समझ सकते हैं, ठीक है। समाधान, विलासिता की वस्तुएं इजीली आप यहाँ पे से समझ सकते हो, ठीक है। तो पहला आपको यहाँ पे समझ में आ गया इजीली तरीके से दुर्ग के बारे में। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं इजीली देख सकते हैं, यहाँ पे आपके दुर्ग के बारे में दिया गया है। तीन क्वेश्चन आपके ये पूछे गए हैं, तीनों ही क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहले क्वेश्चन का आंसर देखिए, इतना आपको लिखना है। सेकंड का क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। आप पढ़ लेना इन सभी को, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप इजीली पढ़ लेना, ठीक है, इंग्लिश मीडियम के बच्चे, और यहाँ से आप इजीली से देख सकते हैं। चलिए अगला आ जाता है बच्चों, यहाँ पे चैप्टर थर्ड से लिया गया है, आ, क्या नाम है, हाँ, द्रौपदी के प्रश्न, यानी कि महाभारत से संबंधित। तो द्रौपदी के प्रश्न को हम यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं एक बार। ऐसा माना जाता है कि द्रौपदी ने युधिष्ठिर से यह प्रश्न किया कि वह उसे दांव पर लगाने से पहले स्वयं को हार बैठे थे अथवा नहीं। इस प्रश्न के उत्तर में दो भिन्न भिन्न मत प्रस्तुत किए गए। प्रथम तो यह कि यदि युधिष्ठिर ने स्वयं को हार जाने के पश्चात द्रौपदी को दांव पर लगाया तो यह अनुचित नहीं है, क्योंकि पत्नी पर पति का नियंत्रण हमेशा। यहाँ पे एक दूसरा मत ये निकला कि जिस व्यक्ति ने दासत्व स्वीकार कर लिया है, जैसा कि उस समय युधिष्ठिर थे, तो वो दांव पर किसी और को कैसे लगा सकता है जब वो दास बन गया तो। इन मुद्दों का कोई निष्कर्ष नहीं निकला और अंततः धृतराष्ट्र ने सभी पांडवों और द्रौपदी को उनके निजी स्वतंत्रता पुनः लौटा दी। ठीक है, अब समझिए क्वेश्चन क्या है। तो द्रौपदी ने युधिष्ठिर से क्या प्रश्न किया, तो आप सभी को पता, अभी हमने पढ़ लिया कि द्रौपदी ने युधिष्ठिर से पूछा कि क्या आप मुझे दांव पर लगाने से पहले आप स्वयं को हार बैठे थे अथवा नहीं। ठीक है, यह प्रश्न किया था। द्रौपदी के सवाल के प्रति दो मत कौन से निकले? तो प्रथम मत तो ये था कि युधिष्ठिर स्वयं को हार जाने के पश्चात यदि द्रौपदी को दांव पे लगाया है उन्होंने, तो ये भी अनुचित नहीं है, क्योंकि पत्नी पर हमेशा पति का जो है अधिकार होता है। दूसरा मत ये निकला कि एक ऐसा व्यक्ति जो पहले ही दासत्व स्वीकार कर चुका है, जो पहले दास बन चुका है, वो किसी और व्यक्ति को दांव पर कैसे लगा सकता है। ठीक है, अब जो आपका इसमें तीसरा क्वेश्चन है वो इस टॉपिक से बिल्कुल ही अलग है, बस मतलब कि इससे स्रोत में नहीं है, लेकिन हाँ टॉपिक आपका वही है, महाभारत का कोई एक लेखक है उससे अधिक समझ। ये क्वेश्चन तीन मार्क्स में आपका क्वेश्चन में आ सकता है कि महाभारत का कोई एक लेखक है उससे अधिक समझाइए। महाभारत का कोई एक लेखक नहीं है, इसके कई लेखक हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले आ जाते हैं ऋषि व्यास की बात।
साहित्यिक परंपरा के अनुसार इस महाभारत की विषय की रचना के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे पहले इनकी रचना का श्रेय जाता है ऋषि व्यास को, ठीक है। फिर आते हैं दूसरे नंबर पे भाट सारथी। भाट सारथी को हम बेसिकली, अ, सूत भी कहते हैं। सूत ये जो थे मूल कथा के, महाभारत की मूल कथा के रचयिता थे। ये क्या करते थे, ये जो है वो क्षत्रिय योद्धाओं के साथ युद्ध क्षेत्र में जाया करते थे। उनकी, अ, हार का, उनकी विजय, हार का तो खैर वर्णन नहीं करेंगे, लेकिन हाँ उनकी विजय का कैसे प्राप्त किए, कैसे, अ, योद्धाओं को हराया था, तो उन सभी के बारे में कहानियां, कविताएं लिखा। फिर तीसरे आ जाते हैं ब्राह्मण। तो ब्राह्मणों की महाभारत के संबंध में एंट्री होती है लगभग 5वीं शताब्दी ईसा पूर्व के बाद, ठीक है। तो इन्होंने महाभारत के, अ, लिखने पर अपना एकाधिकार कर लिया और इन्होंने उस समय जब कुरु और पांचाल इसके इर्द गिर्द जब महाभारत घूम रही होती है तब की कथा को ये अंजाम देते हैं। कब? जब कुरु और पांचाल के आसपास की कथा घूम रही, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक और आपका, अ, स्रोत आधारित द्रौपदी के प्रश्न। आप पढ़ें, अ, पढ़ना चाहते तो पढ़ना, वैसे मैंने आपको पढ़ भी दिया है, समझा भी दिया है क्वेश्चन, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हैं, ये हो जाएगा। सेकंड के दो मत थे, पहला ये है, दूसरा ये है, और तीसरा महाभारत के कोई ले, एक लेखक है ऐसे नहीं। अगला द्रौपदी क्वेश्चन, इसमें देखेंगे तो आप सभी चाहें तो इसको इजीली यहाँ से, अ, रीड आउट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन की अगर हम बात कर लें तो तीन क्वेश्चन है आपके। पहले क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सेकंड क्वेश्चन में आपको, अ, दो जो मत हैं वो बताने थे, तो पहला जो मत है वो आप यहाँ पे इजीली पढ़ सकते हैं, थर्ड मत ये दे सकते हैं। उसके बाद महाभारत काल के, महाभारत के रचयिता जो है एक ही आदर है, तो उसके बारे में आप ये सभी समझ सकते हैं, ठीक है बच्चों। अगला देखते हैं, अगला है यहाँ पे थर्टी वन। थर्टी वन में सूफीवाद और तसव्वुफ। बेसिकली आइए इसको भी पढ़ लेते हैं। सूफीवाद 19वीं शताब्दी में मुद्रित एक अंग्रेजी शब्द है। इस सूफीवाद के लिए इस्लामी ग्रंथों में जिस शब्द का इस्तेमाल होता है वह है तसव्वुफ। कुछ विद्वानों के अनुसार यह शब्द सूफ से निकला है, जिसका अर्थ ऊन। यह उन सुंदर, अ, खुद, उन खुदरे ऊनी कपड़े की ओर इशारा करता है जिसे सूफी पहना करते हैं। अन्य विद्वानों ने इस शब्द का उपयोग इस शब्द की वित-, अ, उत्पत्ति सफा से मानते हैं, जिसका अर्थ होता है साफ। यह भी संभव है कि यह शब्द सफा से निकला हो, जो पैगंबर की मस्जिद के बाहर एक चबूतरा था, जहां निकट अनुयायियों की मंडली धर्म के बारे में जानने के लिए एकत्र हुआ करती। तो सूफीवाद चैप्टर नंबर 6 के आपसे लिया गया है ये वाला। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं, आंसर को देखते हैं। क्वेश्चन पहला है यहाँ पे, हम्म, पहला क्वेश्चन वैसे तो हम ये वाला पढ़ेंगे।
सूफीवाद तथा, पहले यही देख लो सिंपल सा, बेशरिया और बाशरिया, इसमें अंतर लिखो। बेशरिया क्या है? बेशरिया बेसिकली वे लोग जिन्होंने शरिया की अवहेलना की, जो शरिया के नियमों को नहीं माना, ठीक है ना। बेशरिया होता ना एक वर्ड, बेशरिया यानी कि खत्म है ये तो, अब यानी ये मानता ही नहीं है तो किसी चीज। बाशरिया यानी कि उसके साथ में, बाशरिया जो लोग शरिया का पालन करते हैं, एक मार्क्स का क्वेश्चन। दूसरा है सूफीवाद तथा तसव्वुफ शब्द के शब्दार्थों को यहाँ पे लिखिए, ठीक है। सूफीवाद और तसव्वुफ शब्द के शब्दार्थों को लिखना। देखो 19वीं शताब्दी में यह कहा गया कि सूफीवाद एक अंग्रेजी शब्द है। इस्लामी ग्रंथों में इसके लिए एक शब्द है तसव्वुफ, इसका उपयोग किया जाता है। सूफ, सूफ जो है वो निकलता है जिसका अर्थ होता है ऊन, सफा से निकला है जिसका अर्थ होता है साफ, यानी कि सूफ जो है उसका अर्थ होता है ऊन, ये निकलता है सफा से जिसका अर्थ होता है साफ, इस तरह, ठीक है। तो दो मार्क्स का क्वेश्चन है, इजीली आप समझ जाओगे। थर्ड क्वेश्चन है सूफी मत के विकास के रूप में खानकाह का वर्णन। तो खानकाह के बारे में आपको ज्यादा नहीं, दो से तीन चीजें याद रखनी है। सबसे पहले खानकाह में सूफी संत धर्म प्रचारक, यानी सूफी संत और सूफी का इन लोगों का जो धर्म होता है उनके प्रचारक लोगों का रहने का स्थान। नियंत्रण शेख, पीर, मुर्शिद, इन सभी के द्वारा इसका नियंत्रण किया जाता है। ये अपने अनुयायी जैसे कि मुरीद, इन लोगों की भर्ती करते थे और उन्हें अपना वारिस भी घोषित करते थे। आध्यात्मिक व्यवहार के नियम निर्धारित करते थे। 12वीं शताब्दी के आसपास इस्लामिक दुनिया में सूफी सिलसिले का यहाँ पे गठन होने लगा था। तो ऐसे ऐसे करके ये कुछ कुछ पॉइंट है खानकाह के वर्णन के बारे में, इजीली आप इसे यहाँ पे बता दोगे, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई क्वेश्चन नंबर 31। ओके, देन इंग्लिश में देखेंगे सूफीज्म एंड तसव्वुफ, इस तरीके से आप इसे पढ़ते हैं इंग्लिश में, ठीक है। एंड uh, बात करें क्वेश्चन आंसर की, देख लीजिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, राइट आंसर आपका ये हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, सेकंड दिया हुआ है, ये हो जाएगा। बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे देखो मिल जाएगा, ठीक है। तो जो बच्चे अभी लाइव सेशन में कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं कि सर आप मैप को बताइए, तो चलिए अब हम मैप को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। मैप को डिस्कस करेंगे। आ, हाँ, अगर किसी बच्चे को वीडियो कोई भी क्वेश्चन वगैरह हो तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं हमसे, या फिर आप चाहो तो हमारी Instagram की आईडी पर भी जाके हमसे पूछ सकते हैं। देखिए मैप के बारे में हमारे दो क्वेश्चन बनेंगे तीन तीन मार्क्स के। क्वेश्चन की वैरायटी कैसी होगी? वैरायटी इस तरीके की होगी कि भारत के रूपरेखा मानचित्र पर ए बी सी ये अंकित किए गए हैं, आपको पहचानना है प्रसिद्ध बौद्ध स्थल के रूप में, ठीक है। तो एक मैप में आपको दिखा देता हूं, ये देखो ये ए बी सी ये अंकित है, ये आपको याद नहीं रखना, ये अंकित आपको नहीं आएंगे किए हुए, आपको खुद ही करना होगा। तो ये जो तीन स्थल हैं, ठीक है ना, तीन स्थल ये है बौद्ध स्थल से संबंधित। तो अब आपको बताना है कि ये महत्वपूर्ण बौद्ध स्थल है।
फिर आपको क्या करना है, आपको भारत के रूपरेखा मानचित्र पर हड़प्पा सभ्यता से संबंधित किन्हीं तीन स्थलों को चिन्हित करना है, ठीक है, यानी कि बौद्ध स्थल और हड़प्पा, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहला जो ए दिया हुआ है बौद्ध स्थल, इसको आप भूल जाओ यहाँ पे, ठीक है। जो बौद्ध स्थल दिया हुआ है ये क्या है, ये है सारनाथ यूपी में, और यहाँ पर महात्मा बुद्ध ने सबसे पहले अपना उपदेश दिया, ठीक है। अब ये बी क्या है, तो बी है बिहार में बोध गया, ठीक है, बी बोध गया है ना, हाँ बोध गया है। और तीसरा जो है वो है सी, यानी कि ये है अमरावती, है, अमरावती है ना ये, देख लेते हैं एक बार, हाँ अमरावती है, क्योंकि अमरावती कैसे संबंधित है, यहाँ पे उनके स्तूप जो है अमरावती स्तूप को देखा गया था, ठीक है, यहाँ पे उनके कुछ अंश वगैरह पाए गए हैं। फिर आपको क्या करना है, किसी तीन हड़प्पा सभ्यता से संबंधित जो स्थान है इसको चिन्हित करना था। तो यहाँ पे हमने चिन्हित किया है बच्चों, सबसे पहले ए धौलावीरा को, बी राखीगढ़ी को, सी कालीबंगन। धौलावीरा कहाँ है, गुजरात में है, राखीगढ़ी ये बेसिकली हरियाणा में है यहाँ पे, ठीक है। कालीबंगन राजस्थान के और पंजाब के ठीक बॉर्डर पे है, इस तरीके से आप समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गए कुछ बौद्ध स्थल, सारनाथ, बोध गया, अमरावती, हड़प्पा स्थल, राखीगढ़ी, कालीबंगन, धौलावीरा, इस तरह, ठीक है। तो सभी बच्चों को यहाँ पे समझ में आ गया। कुछ और अगर महत्वपूर्ण बौद्ध स्थल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो आपका महाराष्ट्र वाला एरिया है, यहाँ पे आपको नासिक, जुन्नार, काले देखने को मिल जाएगा। एमपी की बात कर लेते हैं तो एमपी में आपको अजंता, सांची देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वहीं यहाँ पे हम आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं तो अमरावती, तेलंगाना की सॉरी हैदराबाद की बात कर लेते हैं तो नागार्जुनकोंडा, ठीक है। यूपी की बात कर लें तो भरहुत सॉरी सारनाथ आ जाता है। और एक सेकेंड, ये भरहुत कहाँ पे आएगा देखते हैं एक बार, ठीक है। भरहुत भी आपका एक तरीके से हम कह सकते हैं एमपी में आ जाएगा जहाँ तक है। वेल लुम्बिनी नेपाल में आ जाएगा, और बोध गया, सिंपल सी बात है, बोध गया हो गया और बराबर हो गया, ये कहाँ पे आ जाएंगे, बिहार में। तो इस तरीके से आप कुछ कुछ याद कर लेना इस तरीके, ठीक है। तो यहाँ पे आज का हमारा ये क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा हो जाता है कंप्लीट, जिसको बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है। इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तीन मार्क्स के क्वेश्चन को आधारित वाला, तो पार्ट वन का आपको लिंक यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा, जाके देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके जरूर चेक कीजिए, ठीक है। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ भी जितना हो सके जरूर शेयर करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।